नमस्कार, आप सबको पता है कि हमने पिछले दो बर्स से एक नई परमपरा शुरू की है, एक तो बजेट को हमने एक महिना पहले प्रिपॉन किया है, और एक अपरिल से बजेट लागू होता ति इन बिट्विन हमें दो महिने तैयारी के लिए मिल जाते हैं, और हम प्रिया से कर रहे हैं कि बजेट के प्रकाश में सारे स्टेक्षोल्डर्स मिल करके, प्राविट, पब्लीक, स्टेट गवर्मेंट, सेंटर गवर्मेंट, सरकार के भिन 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 डिपार्टमेंट, बजेट के लाइट में हम जल्दी से जल्दी चीजों को जमीन पर कैसे उतारें, सीमलेसली कैसे उतारें, और आप्टिमम आउटकम, उस पर हमारा बल कैसे हो, इसमें जितने आप लोगों के सुझाव मिलेंगे, उससे शायद सरकार को अपनी निरने प्रक्रिया को भी सरल करने में सुविधा होगी, इंप्लिमेंटेशन का रोड मैप भी अच्छा बनेगा, और फुल स्टोप कोमा के कारण कभी-कभी एकाच चीज, 6-6 मिने तक फाइलों में लटकती रहती है, उन सारी चीजों से बचने के लिए हम आप लोगों के साथ मिल करके काम करना चाहते हैं, आपके सुजाओं को ले करके चलना चाहते हैं, ये चर्चा बजेट में ऐसा होना चाहिए था और ऐसा होना चाहिए था, इसके लिए तो संभवने क्योंकि वो काम पार्लामेंट ने कर लिया है, लेकिन जो कुछ भी है उसका अच्छे से अच्छा फाइदा, जनता तक कैसे पहुंचे देश को कैसे मिले, और हम सब मिलकर के कैसे काम करें इस हैतु से हमारी ये चर्चा है, आपने देखा होगा, इस बार बजेट में साइन्स और टकलोजोई से जुड़े, जो निर्ने हुए हैं, ये सारे निर्ने वाकई बहुत मत्वपूर हैं, बजेट की इंप्लिमेंटेशन भी उतनी ही तेजी से हो, ये वेविनार इस दिशा में एक कॉलोबरेटिव एफट है, फ्रेंट्स हमारी सरकार के लिए साइन्स और टकलोजी ये सिरफ एक आइसोलेटेड सेक्टर नहीं है, आज एकोनोमी की फिल्ड में हमारा वीजन, डिजिटल एको और फिंटेक्स रैसे आधारों से जुड़ा है, इंफ्रास्ट्रक्चर के फिल्में हमारा डेवलप्मेंट वीजन, एडवांस टेक्नोलोजी पर बेज़ है, पब्लिक सर्विसीज और लास्ट मैट डिलिवरी भी अब डेटा के जरिये डिजिटल प्रेट्फरम से जूड नहीं है, हमारे लिए टेक्नोलोजी देश के सामान्य से सामान्य नागरिक को एम पावर करने का एक ससक्त माध्यम है, हमारे लिए टेक्नोलोजी देश को आत्मनिर्भर बनाने का प्रमुख आधार है, और जब मैं भारत के आत्मनिर्भरता की बात करता हूँ, तो आज भी आपने अमेरिका के राश्प्रती बाइडन का भाषन सुवे सुनाओगा उन्होंने भी अमेरिका को आत्मन्दिर भर बनाने की बात तहीं है अमेरिका में मेक इन अमेरिका के लिए उनने आज बड़ा जोड दिया है और इसलिए हम जानते हैं कि दुनिया में जो नई व्यवस्थाइबन रही है उसमें हमारे लिए भी बहुत आवशक हैं कि हम आतमांदिर भारतिया काई का आगे बड़े और इस बजेट में उन चीजो आर्टिफिशल इंटेलिजेंस, जीयो, स्पेशल सिस्टेम्स, ड्रोन से लेकर सेमी कंडॉक्टर्स और स्पेस टेक्नोलोजी तक, जीनोमिक्स, फार्मस्टिकल्स और क्लीन टेक्नोलोजी से लेकर 5G तक यह सभी सेक्टर्स आज देश की प्रात्विक्ता है बजेट में सनराइज सेक्टर्स के लिए थिमेटिक्स फंड को भी प्रमोट करने की बात कही गई है आप जानते हैं कि बजेट में इसी साल 5G स्पेक्टरम के आउक्षन को लेकर बहुत स्पर्स्ट रोल मेप बताया गया है देश में स्ट्रॉंग 5G एको सिस्टिम ने इसे जुड़ी हुई डिजाइन लेड मैनुफेक्टरिंग के लिए भी बजेट में प्रपोच की गई है मैं अपने प्राइवेट सेक्टर को विशेश तोर पर आगर करूंगा कि इन फैसलों से जो नई संभावनाय बन रही है उस पर डिटेल डिसकुसंस आप लोग जरूर करें और कॉंक्रीट सुझाओं के साथ हम एक सामुही प्रयाश से आगे बढ़ें साथियों कहा जाता है कि साइन्स इस उनिवर्सल बट टेक्नलोजी मस्ट भी लोकल साइन्स के सिध्धान तो जहम परिचित हैं लेकिन टेक्नलोजी का उसका जादा से जाद इस्तेमाल इस अफ लिविंग इसके लिए कैसे करें हमें इस पर भी जोड़ देना होगा आज हम तेजी से घरों का निर्मान कर रहे हैं रेल रोड एरवे वाटरवे और अप्टिकल फाइबर भी अबुत पुर्वन निवेश्क हम हो रहा है इसमें और गती लाने के लिए पी-एम गती शक्ति के वीजन के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं इस वीजन को टेक्नोलोजी से निरंतर कैसे मदद मिल सकती है इस पर हमें काम करना होगा आपको पता है कि हाउसिंग सेक्टर में देश के छे बड़े लाइट हाउस प्रोजेक्स पर काम किया जा रहा है गरों क के निर्मान में हम आधुनिक टेक्नोलोजी को जोड रहे हैं हम टेक्नोलोजी के माध्यम से इसकी गती और कैसे तेज कर सकते हैं इसे और विस्तार दे सकते हैं इस पर भी आप सब का सायोग हमें चाहिए शक्रिय योगदान चाहिए और इनोवेटिव आइडिया के साथ चा हैं, मेडिकल साइंस भी करीब करीब टेकनोलोजी डिवन हो गया है, अब ज्यादा से ज्यादा मेडिकल एक्विपमेंट्स का निर्मान भारत में हो और भारत की आवश्च्टाओं को ध्यान में रखके हो, उसमें टेकनोलोजी की कैसे मतर ली जा सकती है, इस और भी हम सब को म कर सकते हैं, आज आप देखिए एक छेत्र जो इतना तेजी से फला फुला है, गेमिंग का, अब विश्वब है, इसका बहुत बड़ा मार्केट बन गया है, युवापीडी बड़ी तेजी से जूड़ गई है, इस बजेट में हम ने AVGC यानि एनिमेशन विज्यूल इफे गेमिंग कॉमिक पर बहुत जोड़ दिया है, इस दिशा में भी जब भारत आईटी का सबंद में दुनिया में अपनी इज्जत कमा चुका है, हम अब स्पैसिफिक ऐसे एरिया में अपनी ताकत खड़ी कर सकते हैं, क्या आप अपने प्रयासिस में बढ़ा सकते हैं, इसी पसंद होती है, क्या हम हमारे देश के बच्चों के अनुकुल्ट टेक्नोलोजी से जुड़े हुए खिलोने और उसका दुनिया में मार्केट, एक ऐसा ख्षेत्र बन सकता है, हम सोच सकते हैं क्या, ऐसे ही, कॉम्मिनिकेशन सेक्टर में नई टेक्नोलोजी लाने के लिए हम सब को हमारे प्रयासों को और अधिक गेति देने की जरूरत है, सरवर भारत में ही हो, विदेश्वपन निर्फरता कम से कम हो, और कॉम्मिनिकेशन के समन्द में सिकुरूटी अंगल नया नया जूड़ता चला जा रहा है, तो हमें बड़ी जागरुकता के साथ, इस और अपने प्रयास बढ़ाने ही होंगे, फिंटेक के समन में भी भारत ने पिछले दिनों कमाल कर दिया है, लोग मानते थे कि हमारे देश में ये खेक्टर में कैसे बड़, लेकिन बोबाइल फोन से भी फाइनांसल एक्टिविटी में जिस प्रकार से हमारे गाउं भी जूड आधुनिक टेक्लोजी का समावेश आज हमारे लिए समय की माग है, इसमें सिकुरिटी भी है, फरवरी 2020 में देश ने जियो स्पेशल डेटा को लेकर पुराने तौर तरीके बदल दिये हैं, इससे जियो स्पेशल के लिए इन्फिरेट न्यू पोसिबिलिटीज, न्यू आ हमारे प्राइवेट सेक्टर को इसका पूरा लाब उचाना चाहिए, साथियो कोवीड के समय हमारी सेल्फ सस्टेडिबिलिटी से लेकर वैक्शिन प्रोड़क्शन तक हमारी रिलाइबिलिटी को दुनिया ने देखा है, इसी सक्सेस को हमें हर सक्टर में रिप्रिकेट करन है, इसमें हमारी इंडुस्ट्री की आप सब की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, देश में एक रोबस्ट डेटा सिकुरिटी फ्रेमवर्ग भी बहुत जरूरी है, डेटा का ज्यादा से ज्यादा लाब उठाने के लिए डेटा गवर्नर्स भी आवश्ट है, ऐसे में इसक के स्टांडर्स और नॉम्स भी हमें सैट करने होंगे हम इस दिशा में कैसे आगे बढ़े आप सभी मिलकर एक रोड में तयार कर सकते हैं फ्रेंट्स आज भारत के पास दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा और फास्टेज गोइंग स्टार्ट अप एको सिस्टेम है मैं अपने स्टार्ट अप्स को बरोसा देना चाहता हूँ कि सरकार उनके साथ पूरी शक्ती से खड़ी है बजेट में युवाओं की स्किलिंग, रिस्किलिंग और अप्स्किलिंग के लिए पॉर्टल का प्रस्ताव भी रखा गया है इस से युवाओं को API-based trusted skills, credentials, payment और discovery layers के जरिये सही jobs और opportunities मिलेगी Friends, देश में manufacturing को promote करने के लिए हमने 14 key sectors में 2 लाग करोड रुपे की PLS किम शुरू किये है इस webinar में से इस दिशा में आगे बढ़ने के लिए मुझे practical ideas के पिक्षा है मुझे seamless implementation के रास्ते आप हमें सुझाईए citizen services के लिए हम optic fiber का और बहतल इस्तमाल कैसे कर सकते हैं हमारे गाउं का दूर दराज का विद्ध्यारती भी हिंदुस्तान की top most education system का लाब इस technology के मादम से अपने घर में कैसे ले सकता है मेडिकल से मैं कैसे ले सकता है एग्रिकल्चर में innovation का लाब किसान मेरा छोटा किसान कैसे ले सकता है जब उसके हाथ में mobile है दुनिया में सारी चीज़े available हैं हमें इसको seamlessly connect करना है मैं चाहता हूँ इसके लिए मुझे आप सभी महनुभाव से innovative सुझाव की जरूरत है साथियों e-waste जैसी technology से जुड़ी जो चुनवतियां विश्व के सामने हैं उनका समाधान भी technology से ही होगा मेरा आप से विशेश आग रहे हैं कि इस webinar में आप circular economy, e-waste management और electric mobility जैसी solutions पर भी focus करें, देश को निरनायक समाधान दे, मुझे पूरा भरोसा है आपके प्रयासों से देश अपने लक्षों तक जरूर पहुचेगा और मैं फिर से कहूँगा, ये webinar सरकार के तरब से आपको ग्यान परोशने का नहीं है ये webinar आप से सरकार को idea चाहिए, आप से सरकार को नहींने तौर तरीके चाहिए ताकि गती कैसे बढ़े और हम जल्दी से जल्दी स्पैसे जो लगाए budget खर्च किया है, सोचा हैं, उसको हम पहली त्रिमाही में ही कुछ करके दिखा सकते हैं क्या, टाइम बाउंड प्रोग्रेम बना सकते हैं क्या, मुझे विश्वास हैं, आप इस फिल्म में हैं, आपको हर बारी क्यों का पता है कहां कठिनाईया है उसका पता है, क्या करने से अच्छे से अच्छी तरीके से हो सकता है, तेज गती से हो सकता है, आपको सब पता है, हम मिलकर बैठ करके इसको आगे भढ़ाना चाहते हैं, मैं आपको इस webinar के लिए बहुत-बहुत शुप कामनाई देता हूँ, धन्यवाद कर दो